Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ hindi worksheet class 2 के लिए। तो फर्स्ट यहाँ पे हमने एक क्वेश्चन बनाया है जिसमें कुछ हमने अक्षर लिखे हैं, उन अक्षरों को मिलाकर के हमें सही शब्द को चुनना है। तो क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, पढ़िए, समझिए और सही शब्द पर गोला लगाइए। तो फर्स्ट है यहाँ पे त जमा ट, त जमा ट क्या होगा? तट। ख ट खट, त ट तट और स त सत। तो फर्स्ट है हमारा यहाँ पे तट। सेकंड है यहाँ पे ब ह बह, खल टल बह। तो हम बच्चे से कहेंगे यहाँ पे इसको गोला करने के लिए। नेक्स्ट है यहाँ पे न ह र, न ह र नहर, लहर नहर कहर। तो हम करेंगे नहर पे गोला। इसके बाद हमारा जो पैटर्न है वो हमने यहाँ पे पूरा शब्द बना करके लिखा हुआ है और यहाँ पे हमने इसको अलग-अलग अक्षरों में बांट दिया है। अब बच्चे से आपको इस तरीके से बोलना है कि इसको देख करके चूज करना है कि कौन सा हमारा ये शब्द बनता है इनमें, इन तीनों में से। तो यह है सर पट सरपट, झट पट झटपट। तो हमारा जो अक्षर है वो ये वाले अक्षरों को मिला करके ये शब्द हमारा बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन वी हैव, मिलान कीजिए। तो यहाँ पे हमने कुछ शरीर के अंग लिखे हैं और उन शरीर के अंगों से जो जो एक्टिविटी हम करते हैं वो हमें बच्चे से बोलना है मैच करने के लिए। तो यहाँ पे फर्स्ट है कान, और कान से हम क्या करते हैं? सुनते हैं। स उ की मात्रा न ना, सुनना। तो हम इसको इसके साथ बच्चे से कहेंगे मैच करने के लिए। नेक्स्ट है यहाँ पे नाक, और नाक से हम क्या करते हैं? सूंघते हैं, स्मेल करते हैं। तो यहाँ है सूंघना। इसके बाद है हाथ, हाथ से हम बच्चों क्या करते हैं? लिखते हैं। तो हम हाथ को लिखने से मिलान कर देंगे। गला, गले से हम क्या करते हैं? गाना गाते हैं। फिर इसको इसके साथ मैच कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे समान लय वाले शब्द बनाइए और लिखिए। यहाँ पे हमने कुछ ई की मात्रा के साथ लगा करके अक्षर लिखे हैं और यहाँ लिखा है हमने आ की मात्रा जोड़ करके एक अक्षर। अब इन दोनों को मिला करके जो शब्द बन के तैयार होगा वो हमें बच्चे से यहाँ पे लिखवाना है। तो पहला है हमारा यहाँ पे की, क्योंकि यहाँ पे छोटी की मात्रा है तो की ला, क्या बना बच्चों? किला। मी ला, मिला। खी ला, खिला। सी ला, सिला। तो यहाँ हमारे कौन-कौन से शब्द बनके तैयार हुए हैं इन दो अक्षरों को मिलाने से? किला, मिला, खिला और सिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे बड़ी ई की मात्रा लगा करके शब्द पूरा करो। तो यहाँ पे हमने कुछ शब्द लिखे हैं और ये अधूरे शब्द हैं, इनके अंदर हमें ई की मात्रा लगानी है और इन शब्दों को पूरा करना है। तो बच्चों जैसा कि हम यहाँ देख रहे हैं ख और रा लिखा है, अगर हम ख में ई की मात्रा लगा देंगे तो बन जाएगा खीरा।
ल, ई की मात्रा ली, च, ई की मात्रा ची, लीची। नाश पा ती, नाशपाती। प प ता, प, ई की मात्रा प, पी, ता, पपीता। तो हमने यहाँ कौन कौन से शब्द बनाए हैं? खीरा, लीची, नाशपाती, पपीता, इडली और बर्फी। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे आ की मात्रा के स्थान पर। यहाँ पे देखिए हमने जो शब्द बना के लिखे हैं उनमें सब में आ आ की मात्रा लगी हुई है। ई की मात्रा लगा करके नए शब्द बनाने हैं। इन्हीं शब्दों में हम आ की मात्रा की जगह ई की मात्रा लगाएंगे और नए शब्द को बनाएंगे। तो ये है नाना। अब हम लिखेंगे यहाँ पे ना, न और ई की मात्रा बन गया नानी। चाचा, चा और च और ई की मात्रा चाची। दा, दी, दादी। लड़का, ल, ड़, क, ई की मात्रा लड़की। इस तरह के पैटर्न आप अपने बच्चों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, ये हेल्प करते हैं उनको सारी मात्राओं को सिखाने के लिए। आप छोटी की मात्रा, बड़ी की मात्रा, ऊ की मात्रा, ए की मात्रा, ये सारी चीज़ों को अगर आप बच्चों के साथ शेयर करते हैं तो उनको नए नए शब्द बनाने में आसानी होगी और उनकी इस तरह की वर्कशीट से उनका जो इंटरेस्ट है वो बढ़ता है स्टडीज़ में, क्योंकि जब बच्चों को पढ़ना और लिखना दोनों चीज़ें आ जाती हैं तो उन वो इन सब चीज़ों को एंजॉय करते हैं कि हमें ये सब लिखना अभी जो है वो आ गया है। तो कोशिश कीजिए अपने बच्चों के साथ वर्कशीट बना के शेयर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे ऊ की मात्रा वाले शब्दों पर गोला करो। तो यहाँ पे कुछ शब्द दिए गए हैं, इसमें से हमें ढूंढना है जिसके अंदर ऊ की मात्रा लगी है, वो हमें बच्चे से बोल करके उस पर सर्कल करवाना है। आम, इसमें आ की मात्रा है तो ये नहीं है। लीची, इसमें ई की मात्रा है, ये भी नहीं है। खरबूजा, बूजा यानी कि ऊ की मात्रा है तो ये हमारा करेक्ट है, तो हम इसके ऊपर गोला लगा देंगे। चिड़िया, यहाँ पे छोटी की मात्रा है और आ की मात्रा है। पूड़ी, ऊ आ गया, ये है। फूल, इसमें भी ऊ आ गया, फूल। मोर, इसमें नहीं है। कचौड़ी, ये भी नहीं है। पपीता, ई की मात्रा आगे नहीं है। झूला, रोटी, दलिया। तो यहाँ पे हमने वन टू थ्री फोर हमारे यहाँ पे ऊ की मात्रा के शब्द थे जिसपे हमने गोला कर दिया है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे यहाँ पे सही वर्ण पर ऊ की मात्रा लगाओ। तो यहाँ पे जो वर्ण दिए गए हैं, जो शब्द बने हैं, उसमें से सही वर्ण के ऊपर हमें बच्चे से ऊ की मात्रा लगवानी है। जैसे ज ता, तो ज पे लगेगी ऊ की मात्रा तो बन गया जूता। फल फल, इस पे हमारी ऊ की मात्रा लगेगी फूल। क ब त र, कहाँ लगेगी बच्चों? कबूतर, तो ब के नीचे लगेगी। चहा, चूहा, झला, झूला, तरबूज, खजर, खजूर, ज के नीचे आएगी पड़ी, पड़ी, पूड़ी, पतलन, पतलून। तो हमारे यहाँ पे क्या क्या शब्द बने हैं? जूता, फूल, कबूतर, चूहा, झूला, तरबूज, खजूर, पूड़ी और पतलून। ये हमने किससे बनाए हैं? ऊ की मात्रा लगा करके हमने इन वर्णों को सही शब्द बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे फू वर्ण जोड़कर शब्द बनाइए। तो यहाँ पे हमने फू वर्ण लिखा हुआ है, यानी कि फ हमने लिखा है और उसमें हमारी ऊ की मात्रा, तो बन गया फू। हमें देखना है कि ये कहाँ पे लगेगा और इससे हमारा नया शब्द बन करके तैयार होगा। तो फू और ये है ल, तो हमें यहाँ लगाना है इसके आगे फूल। यहाँ पे लगेगा फू, फूलदान। नेक्स्ट है यहाँ पे लना, अब यहाँ लगाएंगे फ और फ में लगेगी ऊ की मात्रा, तो फूलना। तो देखिए हमारे फूल लगाने से ये वाले हमारे नए शब्द बनके तैयार हुए हैं, फूल, फूलदान और फूलना। नेक्स्ट पैटर्न है हमारा यहाँ पे रू या रू लिख करके शब्द बनाइए। तो यहाँ पे है शू और रू लगाना है हमें यहाँ पे, तो हम लिखेंगे रू, शुरू। और यहाँ देखिए ये भी बन गया ना, रूमाल, यानी कि रू लगाने से हमारे दो शब्द बन गए यहाँ पे, शुरू और उसी से हमारा एक और शब्द बना है रूमाल, रुमाल। अब यहाँ पे लगाएंगे हम रू, रुई, और एक और शब्द बना हमारा यहाँ पे रुपया, रुपया। यहाँ हम फिर लिखेंगे रू, रूलर, रूलर और रूठना, रूठना। नेक्स्ट यहाँ पे हमने बनाया है एक अमरूद और अ म रू, रू लिखना है यहाँ पे, द अमरूद और रूखा। नेक्स्ट है यहाँ पे गु रू, गुरु, और रू लगाने से यहाँ एक और शब्द बना है रुकना, रुकना। तो ये वर्कशीट जो है वो class 2 हिंदी के लिए है। आप इस तरह की वर्कशीट अपने बच्चों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। I hope आज की वीडियो जो है वो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। Thank you.